Israel और हमास के बीच जो जंग है उसमें लगातार नई अपडेट्स आ रही हैं। इधर hezbollah के साथ जो लड़ाई है वो ऐसी बढ़ रही है कि इज़राइल ने अपने अस्पतालों को तैयार रहने के लिए कहा है कि बहुत सारे सैनिक आ सकते हैं घायल होकर। उधर ब्लिंकन पूरे अरब में घूमकर शांति का राग अलाप रहे थे, लेकिन इज़राइल पहुंचते ही नेतन्याहू के घुटनों में गिर गए हैं। ICJ में जो केस है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो केस है, उसमें फलस्तीन के समर्थन में लगातार दुनिया भर से आवाजें आ रही हैं और इन सब के बीच अमेरिका में एक टनल मिली है जिसकी कहानी बेहद रोचक है। जुड़े रहिए मेरे साथ, देखिए पूरा वीडियो इज़राइल और फलस्तीन पर बिल्कुल ताजा अपडेट्स के लिए। नमस्कार, टीसीएच पर मैं ashok kumar pandey हाजिर हूं हमास इज़राइल वार पर आज की अपडेट्स लेकर। शुरुआत एक ऐसी खबर से, शुरुआत एक ऐसी पॉजिटिव न्यूज से जो थोड़ी सी उम्मीद भी जगाती है और यह भी बताती है कि फलस्तीन के लोग इस बार इस लड़ाई में कितना पॉजिटिव होकर लड़ रहे हैं। ये वीडियो आप देख रहे होंगे, एक बच्ची जिसके मां-बाप को मार दिया गया, जो अनाथ हो चुकी है, हॉस्पिटल में है, खुद भी बेहद घायल है, उसका बर्थडे था और कुछ लोगों ने जो वहां के वॉलंटियर्स हैं उसके लिए एक छोटे से केक का इंतजाम किया और उसको खुशी दी। और दूसरा वीडियो आप देख सकते हैं, ये घर जो इज़राइल के हमले में पूरी तरह से तोड़ दिया गया है, रबल बन गया है, खंडहर बन गया है। इस घर का जो मालिक है वो उस घर पर ही बैठा हुआ है, जैसे इंतजार कर रहा है कि मेरा घर तो तोड़ दिया, या तो मुझे मार दो या फिर यहां से छोड़ के चले जाओ, घर तो मैं दोबारा बना लूंगा। ये जो अपनी जमीन से मोहब्बत है, ये जो अपने लोगों से मोहब्बत है और इस जंग में डटे रहने की जो ताकत है वो इज़राइल को लगातार परेशान कर रही है। सारा कुछ करने के बाद मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो बताऊं कि हमास जीतता जा रहा है, इज़राइल हारता जा रहा है। मैं यहां क्रेडिबल न्यूज बताने के लिए हूं। न तो इज़राइल जीत पा रहा है, ना हमास जीत पा रहा है। लगातार बमबारियां हो रही हैं, लगातार घरों को गिराया जा रहा है। मैंने आपको बताया कि इज़राइल ने दुनिया को दिखाने के लिए यह कह दिया कि हमने कुछ सैनिक वापस बुला लिए हैं, लेकिन असल में उसका जो इरादा है वो इज़राइल का एक हिस्सा, जो नॉर्दर्न हिस्सा है, वो तो सब कर ही चुका है जो करना था। अब वही काम वो सदर्न गाजा में, साउथ गाजा में भी करना चाहता है। मैं आगे बहुत डिटेल में बहुत सारी बातें बताऊंगा। दूसरी खबर उन लोगों के लिए जिनको लगता है कि इज़राइल सिर्फ मुसलमानों का विरोधी है, हिंदुस्तान के उन भक्तों के लिए जिनको लगता है कि इज़राइल अपने अब्दुल की चूड़ी टाइट कर रहा है तो हमें खुश हो जाना चाहिए, और जो गाय की हत्या करने वाले इज़राइल के साथ जाकर बड़े आराम से खड़े हो जाते हैं, ऐसे ज़ायनिस्टों के साथ जाके खड़े हो जाते हैं जो अपने धर्म के अलावा दूसरे सभी धर्मों को नापाक समझते हैं, पाप समझते हैं। पहली खबर देखिए, इसमें एक मस्जिद के टूटने की सारी की सारी डिटेल्स आप देख सकते हैं कि कैसे एक मस्जिद को तोड़ा गया और सैकड़ों मस्जिदों को तोड़ा जा चुका है जब से ये जंग चल रही है। उस इलाके में जितनी मस्जिदें थीं लगभग सारी मस्जिदों को तोड़ा जा चुका है और जो सबसे बड़ी मस्जिद है अल-अक्सा, वहां पर लोगों को जाकर नमाज पढ़ने से लगातार रोका जा रहा है। ये तो खबर का एक हिस्सा है, लेकिन खबर का दूसरा हिस्सा है, बहुत कम लोगों को पता होगा, जो इज़राइल में इंटरेस्ट नहीं रखते हैं उनको नहीं पता होगा कि इज़राइल में लंबे वक्त से ईसाई भी रहते आ रहे हैं और उनके बहुत सारे हिस्टोरिकल चर्च हैं। यरूशलेम के चर्च के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि कैसे उसने फलस्तीनियों का साथ देते हुए इस बार कोई भी सेलिब्रेशन क्रिसमस पे करने से इंकार कर दिया था। यह एक दूसरा चर्च है जो 1800 साल पुराना है, 1800 इयर्स ओल्ड चर्च है ये, जो फलस्तीन में था। पहली बात तो यह कि 1800 सालों से वहां पर चर्च था, मुसलमानों की आबादी वहां पर 90% से ऊपर थी, लेकिन इस चर्च को कोई नुकसान नहीं पहुंचा था। इज़राइल के हमले में यह चर्च भी बुरी तरह से खंडहर में तब्दील कर दिया गया है, तोड़ दिया गया है, जमींदोज कर दिया गया है। तो जो ये जायनिस्ट विचारधारा है इजरायलियों के भीतर, यहूदियों के भीतर, जो ये जायनिस्ट विचारधारा है वो मुसलमानों की भी उतनी ही दुश्मन है, ईसाइयों की भी उतनी ही दुश्मन है, हिंदुओं की भी उतनी ही दुश्मन है। दरअसल जो भी कट्टरपंथी विचारधारा होती है वो बाकी सभी धर्मों के दुश्मन होती है। हिंदुस्तानी इस मामले में शायद लकी हैं कि वहां पर हिंदू कभी रहे नहीं, कभी मंदिर रहे नहीं, वरना उनको ऐसे ही टूटे फूटे अपने मंदिर भी दिखाई देते। और कट्टरपंथ की एक और तस्वीर आईएसआईएस, बड़ी बातें इस्लामिक स्टेट की होती थी, आईएसआईएस ये, आईएसआईएस वो। इज़राइल फलस्तीन की इस जंग में, इज़राइल हमास की इस जंग में बहुत साफ हो गया है कि आईएसआईएस क्या है। हमारे जैसे लोग शुरू से कहते हैं कि आईएसआईएस एक ऐसी संस्था है जिसको अमेरिका और इज़राइल ने फंड किया है, और जब इस युद्ध में सीधे सीधे आईएसआईएस का जो ऑफिशियल प्रवक्ता है वो हमास के ऊपर तो हमला करता है, लेकिन इज़राइल को कुछ नहीं कहता है। ईरान के ऊपर जो बॉम्बिंग हुई थी उस बॉम्बिंग की जिम्मेदारी लेता है, लेकिन इज़राइल के खिलाफ कुछ नहीं कहता है। छब्बीस हजार से ज्यादा लोग मारे गए हैं फलस्तीन में, गजा पट्टी में, वेस्ट बैंक में लोग मारे जा रहे हैं। अभी परसों वेस्ट बैंक में तीन लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी गई और वेस्ट बैंक में लगातार परेशान किया जा रहा है लोगों को। सैकड़ों हजारों लोग जेल में हैं, छब्बीस हजार से ज्यादा लोग मार दिए गए, पांच हजार के आसपास बच्चे मार दिए गए। लेकिन आईएसआईएस जो खुद को मुसलमानों का संगठन बताता है, उसके मुंह में कोई जबान नहीं है कि वो इज़राइल या अमेरिका की मुखालिफत कर दे।
वो तो उतनी मुखालिफत भी नहीं कर पा रहा जितनी सऊदी अरबिया कर रहा है, कतर कर रहा है, बाकी सारे मुल्क कर रहे हैं। कम से कम वो इतना तो कह रहे हैं कि सीज फायर होना चाहिए, कम से कम वो इतना तो कह रहे हैं कि इज़राइल जो कुछ वहां पे कर रहा है, जिस तरह शहरियों को लगातार मार रहा है, वो गलत है। लेकिन आईएसआईएस जैसा संगठन खामोश बैठा हुआ है, वो हमास के खिलाफ है, वो ईरान के खिलाफ है, लेकिन इज़राइल और अमेरिका के खिलाफ बोलने को बिल्कुल तैयार नहीं है। अगर दूसरे अल्फाज में कहूं तो अमेरिका और इज़राइल भी हमास और ईरान के खिलाफ हैं, आईएसआईएस भी हमास और ईरान के खिलाफ है। अब जो लोग भी मुझे सुन रहे हैं वो खुद फैसला कर लें कि आईएसआईएस मुसलमानों का संगठन है या फिर इंसानियत का दुश्मन है। आईएसआईएस की हालत यह है कि सीरिया में लगातार वो परेशान कर रहा है, सीरिया में लगातार हमला कर रहा है। और अभी हाल में एक वीडियो आया है, कल परसों में एक वीडियो आया है जिसमें हम देख पा रहे हैं कि सीरिया में सीरिया की जो फौजें हैं और रशियन फौजें जो हैं वो मिलकर आईएसआईएस के अड्डों को तबाह कर रही हैं। और साथ में इस खबर को जोड़ के देख लीजिए कि आईएसआईएस हमास का विरोध कर रहा है, आईएसआईएस ईरान का विरोध कर रहा है और आईएसआईएस इज़राइल और अमेरिका पर बिल्कुल चुप है। और इसके बाद जो भी नतीजा निकालना है आप खुद निकाल लीजिए। मैं ये खबरें देकर अपनी बात खत्म करता हूं आईएसआईएस पे। अगली जो खबर है वो खबर थोड़ा चिंता में डालने वाली है। इज़राइल और hezbollah के बीच में जंग शुरू तो हो गई है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जंग शुरू हो गई है। मैंने आपको बताया कि इज़राइल के कई सैनिक ठिकानों को hezbollah ने नुकसान पहुंचाया है। लेबनान के अंदर एक कार पर बम फेंककर इज़राइल ने तीन लड़ाकों को मारा है। उसके पहले भी उनके एक सीनियर ऑफिसर को मारा था। उसके बाद फिर से हमला किया है लेबनान ने, ड्रोन फेंका है और जो लेबनान से लगा हुआ इज़राइल का बॉर्डर है वहां अफरा तफरी मची हुई है। लेकिन इसके आगे की खबर यह है कि hezbollah अभी भी फुल स्केल वार नहीं चाहता था, वो सिर्फ यह डिमांड कर रहा था कि हमास के ऊपर और खास तौर पे गजा पट्टी में जो हमले हो रहे हैं वो बंद कराए जाएं। आपको मैंने बताया था कि ब्लिंकन भी आए थे और बाकी सारे लोग भी ये कोशिश कर रहे थे कि लेबनान और इज़राइल के बीच में जंग जो हो फुल स्केल पे ना हो। लेकिन जो खबरें आ रही हैं वो ये बता रही हैं कि इज़राइल लेबनान के साथ फुल स्केल जंग पर जाने की तैयारी कर रहा है। वहां की जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने बाकायदा अपने अस्पतालों को कहा है कि तैयार रहें, पूरी तरह से सारी इमरजेंसी तैयारियां कर लें, क्योंकि बहुत सारे सैनिक घायल होकर भर्ती होने आ सकते हैं। यानी इज़राइल को पता है कि लेबनान से अगर जंग होगी तो वो आसान जंग नहीं होगी, उसके अपने लोग भी मारे जाएंगे, लेकिन वो लेबनान के खिलाफ लड़ाई शुरू करने की पूरी प्लानिंग कर रहा है। और इसका परिणाम यह हो सकता है कि ये जो पूरी की पूरी जंग चल रही है जैसा मैंने कहा था, ये एक मेटा जंग में बदल सकती है, एक लोकल जंग में बदल सकती है। ब्लिंकन वहां गए थे, बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे। कतर में वो गए तो जो जिस पत्रकार के बच्चे मारे गए हैं उन पत्रकार के बारे में, अल जजीरा के उन पत्रकार के बारे में उन्होंने कहा कि उनका दर्द मैं समझ सकता हूं। गोया यह दर्द किसी और ने दिया है, गोया अमेरिका ने वहां से जो हथियार दिए थे, वहां से जो पैसा दिया है, उसके बिना इज़राइल ये सब कर पाता, या फिर पहली बार ऐसा हुआ है कितने ही लगातार मारे जा रहे हैं वहां पत्रकार। मैंने आपको बताया था 109 से ज्यादा पत्रकार मार दिए गए। और जब मैं यह खबर लेकर आपके बीच में हूं तो थोड़ी देर पहले की खबर है कि वहां की एक पत्रकार हैं हिबा, हिबा की भी हत्या की गई है। उनके 6 साल की बच्ची उनके साथ थी और बाकायदा टारगेट बना के हिबा को मारा गया है और उनकी 6 साल की बच्ची को मारा गया है। लेकिन पत्रकार झुकने के लिए तैयार नहीं है। हिंद जो वहां की बड़ी जानी मानी पत्रकार हैं, लगातार रिपोर्ट कर रही हैं, उनका ट्वीट एक आया। उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि हमें सिर्फ एक ही चीज रोक, रोक सकती है और वो है हमारी हत्या। जब तक हमारी सांसें हैं तब तक हम लगातार यहां जो कुछ हो रहा है वो दुनिया को रिपोर्ट करते रहेंगे। और इन सब के बीच मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और अभी भी खबर आई है कि इज़राइल ने यूएन के बार-बार कहने के बाद भी यूएन के टीम को वीजा नहीं दिया है और अपने यहां लगातार दबाव पड़ने के बावजूद वो विदेशी पत्रकारों को गजा में अलाउ करने के लिए तैयार नहीं है। यानी इज़राइल नहीं चाहता है कि गजा में जो कुछ हो रहा है वो सारी दुनिया देख सके। तो ब्लिंकन साहब सारी बातें ये सब करके पहुंचे इज़राइल और इज़राइल पहुंचने के बाद उनका सुर बदल गया। कई बार तो मुझे यह समझ में नहीं आता है कि इज़राइल के दबाव में अमेरिका काम करता है या अमेरिका के दबाव में इज़राइल काम कर रहा है। इज़राइल पहुंच के उन्होंने पहली बात तो यही कही कि हम इज़राइल के पूरी तरह से साथ हैं और दूसरी बात उन्होंने कही कि ये जो कुछ हो रहा है उसके लिए हमास जिम्मेदार है। अगर हमास ने 7 अक्टूबर को वो सब नहीं किया होता तो ये सब नहीं होता। हालांकि ब्लिंकन को बताने की जरूरत नहीं है, उनके पास सारी खबरें हैं, लेकिन फिर भी मैं बता दूं कि हुजूर ब्लिंकन, ये सब कुछ जो चल रहा है वो 70 सालों से चल रहा है। कुछ महीनों पहले की एक घटना मैं आपको बता देता हूं। अपने लिए पानी के सारे रिसोर्सेज का इंतजाम करने वाले इज़राइल ने जिस सोर्स से फलस्तीनियों के पास, गजा पट्टी के लोगों के पास पानी जाता था, उसमें सीमेंट डलवा दी थी, कंक्रीट डलवा दी थी, ताकि फलस्तीन के लोगों को पानी ना पहुंच सके। इसके आगे भी आप जानते हैं कि वहां के किसान, फलस्तीन के किसान जब अपने खेतों के लिए जा रहे थे तो इज़राइल के सैनिकों ने उनको धमकाया और अपने खेतों में नहीं जाने दिया। वेस्ट बैंक में क्या किया है इज़राइल ने, फलस्तीन में इसके पहले क्या किया है, गजा पट्टी में क्या किया है। ऐसा नहीं हो सकता कि ब्लिंकन ना जानते हो, ऐसा नहीं हो सकता कि ब्लिंकन नहीं जानते हो कि रोज कैसे फलस्तीनियों का अपमान किया जाता है, इजरायली सैनिक जैसे चाहते हैं वैसे फलस्तीनियों के साथ बिहेव करते हैं, कभी भी वहां पे बमबारी शुरू हो जाती है, कभी भी गोलियां चलनी शुरू हो जाती हैं। तो ये सारा कुछ 7 अक्टूबर से शुरू नहीं हुआ है ब्लिंकन साहब, लेकिन शायद इज़रायल के सामने आपकी बोलने की हिम्मत नहीं है, इसलिए बाकी मिडिल ईस्ट में घूम के तो आप बहुत सारी बातें करते रहे, इज़रायल आते ही आपका सुर बदल गया। और आपको अगर याद होगा, अगर मेरा चैनल आप रेगुलर देख रहे होंगे, और मेरा चैनल अगर आप रेगुलर देख रहे होंगे तो मैं अपील भी कर दूं कि कम से कम सब्सक्राइब तो कर लीजिए ताकि जो अपडेट्स हैं वो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच सकें। खैर, अगर आप मेरा चैनल रेगुलर देख रहे होंगे तो मैंने आपको बताया था कि हालांकि दुनिया भर में खबर यह फैलाई जा रही है कि ब्लिंकन साहब वहां पे गए हैं युद्ध विराम के लिए, लेकिन ये जो टाइमिंग है, ये टाइमिंग मेरे मन में शंका पैदा कर रही थी। मैंने उस समय कहा था कि ये हो सकता है कि 11 और 12 जनवरी को ICJ में, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इज़रायल का केस जाना है, और अगर ICJ ने, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने अफ्रीका और जो बाकी कंट्रीज हैं जो इसमें सपोर्ट कर रही हैं, मैं उस पर भी डिटेल आपको बताऊंगा, अगर उनकी बात सही मान ली और इज़रायल को जेनोसाइड का आरोपी मान लिया तो इज़रायल को यूएन से निकाला जा सकता है, पैलेस्टीन को यूएन में फुल टाइम Membership दी जा सकती है, बहुत सारी संस्थाओं से इज़रायल को बाहर जाना पड़ सकता है, बहुत सारे सैंक्शन उसके ऊपर लग सकते हैं, और जब आग इज़रायल में लगेगी तो इसके छींटे अमेरिका और यूरोप में तो जाने ही हैं। तो अगर इज़रायल पर जेनोसाइड का आरोप सिद्ध होता है तो फिर यह सवाल उठेगा कि इज़रायल के इस जेनोसाइड में सबसे ज्यादा सपोर्ट किसने किया है, वो अमेरिका ने किया है। और मेरा अपना मानना है कि दो वजहों से ब्लिंकन गए थे। पहली बात तो ये कि इस जेनोसाइड के सपोर्ट में जो अरब कंट्रीज हैं, और सारी अरब कंट्रीज हैं, मैं आपको बताऊंगा, बाकी चाहे कुछ भी हो, लेकिन ये सारी के सारी अरब कंट्रीज साउथ अफ्रीका के उस प्रस्ताव के समर्थन में हैं। तो पहले तो उसको थोड़ा सा टोन डाउन करना, उनको समझाना कि भाई, या समझाना या धमकाना, अब कमरे के अंदर क्या होता है कोई नहीं जानता, तो उनको समझाना धमकाना कि यह ICJ वाला जो केस है उसमें ज्यादा सपोर्ट ना करो। और दूसरा, युद्ध खत्म होने के बाद, क्योंकि युद्ध तो खत्म होगा ही आज न, आज नहीं तो कल, हमास के हाथ से सारी पावर खींचकर सऊदी अरबिया और कतर जैसे देशों को फलस्तीन में एक्टिव करना ताकि उसके अपने लोग ही फलस्तीन में शासन करें। वो चाहते ही है, इज़रायल तो यही चाहता है कि हमारा आदमी वहां पे रहे। उसके बाद इज़रायल तो यहां तक चाहता है कि गजा पट्टी से सारे लोगों को हटा के वहां पे बस्तियां बसाई जाएं। वो शायद मुमकिन कतई नहीं होगा। बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स हैं, खुद मोसाद के जो एक्स चीफ हैं वो कह चुके हैं इस बात को कि इज़रायल अपने मकसद में कामयाब नहीं होने वाला। ये सब तो ठीक है, लेकिन वहां जो नई गवर्नमेंट बने वो प्रो अमेरिका हो, वो प्रो सऊदी अरबिया हो, ये ब्लिंकन चाहते हैं। तो ब्लिंकन के जाने की वजह वहां पे कोई सीज फायर करना नहीं था, वहां पर वो अभी भी वैसे ही इज़राइल के साथ खड़े हैं जैसे पहले खड़े थे। ये जो राग वो अलाप रहे थे कि सिविलियंस की हत्या थोड़ी कम हो जाए वगैरह वगैरह, ये सब कुछ केवल ICJ में जो केस साउथ अफ्रीका लेकर गया है उसकी वजह से कर रहे थे, और अब इज़राइल में जाकर अपनी बातें दोहराकर उन्होंने ये बात दोबारा साबित कर दी है। अब आगे बढ़ूं इससे पहले एक बड़ी मजेदार खबर। खबर यह है कि एक टनल मिली है। अब टनल का नाम सुनते ही आपके कान खड़े हो गए होंगे कि हमास की टनल मिली है, क्योंकि इज़राइल का मीडिया लगातार जो है वो हमास की ये टनल मिली, हमास का वो हथियार मिला, ये सारा कुछ लगा हुआ है। लेकिन नहीं, ये टनल अमेरिका में मिली है। यहूदियों का जो पूजा का स्थान होता है जिसको सिनेगाग कहते हैं, यहूदियों का एक सिनेगाग था, उसके नीचे ये टनल खोदी जा रही थी। अब सिनेगाग के बगल में जिसका घर था उसको लगातार ये आवाजें आ रही थी, तो उसने वहां की पुलिस को इन्फॉर्म किया कि यहां पर टनल खोदी जा रही है। अब पुलिस जब वहां पे पहुंची, अफरा तफरी मची, उसके पहले जल्दी जल्दी में उस टनल को सीमेंट से भरने की कोशिश चल रही थी, लेकिन उसके पहले वहां पुलिस पहुंच गई और जब टनल में घुसी तो वो उस टनल से निकलकर किसी तरह से कई सारे जो यहूदी रब्बी थे वो भागे वहां से, लेकिन कई सारे पकड़े गए। और जब पुलिस पहुंची तो तमाशा मचाने के लिए बाकायदा सिनेगॉग में तोड़फोड़ भी मचाई गई। अब जब उस टनल की जांच की जा रही है तो कई सारी मजेदार चीजें आ रही हैं। वहां गद्दे मिले हैं। कहा यह जा रहा था कि युवा लोगों ने, जो युवा उसके रब्बी थे, उन लोगों ने अध्ययन के लिए वो टनल बनाई थी, मतलब पढ़ने के लिए उनको टनल मिली। लेकिन जब टनल की जांच चली तो वहां पढ़ने की कोई सामग्री तो नहीं मिली, कुर्सी टेबल नहीं मिला, किताबें नहीं मिली, मिला क्या? वहां पे गद्दे मिले जिन पर निशान लगे हुए हैं। वहां पे वो चेयर्स मिली जिन पर बच्चों को बिठाया जाता है। और वो सिनेगाग जहां पे खुल रहा है वहां पर बच्चों का एक म्यूजियम है। मैं पहले भी आपको एपस्टीन का पूरा केस बता चुका हूं और बहुत सारी स्टडीज बताती हैं कि इज़राइल में जो पीडोफाइल है, यानी छोटे बच्चों के साथ गलत रिश्ता बनाना है, उसके बहुत सारे अपराधी जाकर छुपे हुए हैं, यानी कि उनके बीच में ये एक तरह से प्रचलित चीज है। अब आरोप यह लगाया जा रहा है कि ये जो टनल है, इस टनल का उपयोग इसी पीडोफाइलिंग के लिए किया जाता था। अब क्या है क्या नहीं, ये तो जब पुलिस की जांच होगी तब बाहर आएगी। लेकिन एक सवाल मेरा है, अगर किसी मस्जिद या मंदिर के भीतर से वो टनल मिलती तो जो बिडेन से लेके ब्लिंकन से लेके और वहां का जो पूरा मीडिया है वो पागल हो गया होता। पूरी दुनिया में आतंकवाद की बात हो रही होती, इसकी बात हो रही होती, उसकी बात हो रही होती।
लेकिन चूंकि यहूदी सिनेगॉग के नीचे मिला है इसलिए यह खबर बड़े अखबारों से वहां के गायब है। अब मेरा सवाल यह है कि फलस्तीन में जो टनल्स ढूंढ रहे हैं लोग, अब जब टनल वहां मिली है और टनल के अंदर पीडोफीलिया जैसे सबूत मिल रहे हैं, तो इस पर पूरी दुनिया का मीडिया चुप क्यों है? और हमारे देश के गोदी मीडिया की तो बात ही छोड़ दीजिए, वो तो एक शब्द बोल ही नहीं सकता है। मीडिया की हालत आपको यह बता दूं कि twitter ने, मस्क हमेशा कहता है कि मैं फ्री स्पीच का बड़ा हामी हूं, मैं हमेशा चाहता हूं कि फ्री स्पीच हो, उसने हमास का जो ब्रिगेड है अल कासम, उसने अपना twitter अकाउंट बनाया और twitter अकाउंट बनने के कुछ घंटों के भीतर ही मस्क ने न केवल अल कासम का twitter अकाउंट बंद कर दिया, बल्कि बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनल twitter अकाउंट बंद कर दिए, सस्पेंड कर दिए जो लगातार फलस्तीन के समर्थन में बोल लिख रहे थे। जबकि ऐसे सैकड़ों हजारों अकाउंट्स अभी भी हैं जिनमें बड़ी बेशर्मी से इज़रायल के सैनिक दिखाते हैं कि उन्होंने किसी का घर लूट लिया, किसी का घर जला दिया, वगैरह वगैरह। यही नहीं, कई स्टडीज हुई हैं और वो स्टडीज ये पाती हैं कि बाकायदा जो अमेरिका का मीडिया है वो एंटी इस्लामिक, इस्लामोफोबिक रवैया अपना रहा है। जो कुछ यहूदियों के खिलाफ होता है उसको बड़ा टोन डाउन करके दिखाया जाता है और जो मुसलमानों के खिलाफ होता है या अरबों के खिलाफ होता है वो बहुत बढ़ा चढ़ा के दिखाया जाता है। एक एग्जाम्पल आपको दूं, एक तस्वीर लगातार चल रही है जिसमें छह लड़कियों की तस्वीर है वो, और यह कहा जा रहा है कि never forget that these girls are still abducted by the Hamas, are in captivity of Hamas. यानी ये छह लड़कियां जो बच्चियां हैं, जिनको बच्चियां कहा जा रहा है, गर्ल्स कहा जा रहा है, वो हमास ने उनको एबडक्ट करके अगवा करके रखा हुआ। हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि ये छहों के छहों जो हैं ये सैनिक हैं इज़रायल की, और ये वहां पर हमास पर हमला करने गई थी, और जब एक पर दूसरा हमला करेगा तो गिरफ्तारियां तो होंगी ही। क्या हमास के जो लोग गिरफ्तार हैं इज़रायल के अंदर, उनकी फोटो ऐसे लगा के सवाल पूछा जाएगा? और इनमें एक लड़की तो वो है जिसका एक वीडियो बड़ा वायरल हुआ था जिसमें बेहद अश्लील तरीके से फलस्तीनियों का मजाक बनाते हुए जो वहां की सैनिक हैं वो अपने पूरे आर्मी वेश में, आईडीएफ की जो सैनिक हैं वो पूरे आर्मी वेश में डांस कर रही थी। ये मैंने आपको एक एग्जांपल दिया कि हर जगह ये तो लिखा जा रहा है कि ये छह लड़कियां एबडक्टेड हैं, लेकिन कोई ये नहीं बता रहा है कि ये छह लड़कियां असल में सैनिक हैं।
और ये तो आपको कोई बताएगा ही नहीं कि कितने बच्चे मारे गए वहां पर, कितनी, कितने पत्रकारों की हत्या की गई, ये सारा कुछ अमेरिकन मीडिया में आपको मिलेगा ही नहीं। सीएनएन जैसे चैनल ने बहुत साफ कहा है कि हम जो कुछ कर रहे हैं, जो कुछ छाप रहे हैं, वो इज़राइल की जो आर्मी है उसके निर्देश में कर रहे हैं। और भारत का मीडिया जब वहां गया था तो मैं आपको बता ही चुका हूं कि तेल अवीव के एकदम सुरक्षित एक होटल में बैठकर इज़राइल की सेना जहां जहां ले गई वहां वहां रिपोर्टिंग करके और आपको दिखा दिया गया और फिर वापस आ गए। इस बीच में आप ये तो जानते ही हैं कि हमारी जो बहुत प्रमुख मंत्री हैं स्मृति ईरानी जी मदीना गई थी, मदीने से उनकी दुनिया भर की फोटोग्राफ आई है। क्या हालात हो गए हैं कि मदीना जाके लौट आई, लेकिन फलस्तीन इज़राइल संघर्ष पर एक शब्द उनके मुंह से नहीं निकला। दरअसल किसी ने पूछा भी नहीं। भारत ने तो अब अपनी एक ऐसी हालत बना ली है कि इज़राइल फलस्तीन वार जैसा इंटरनेशनल एक पूरा का पूरा इवेंट चल रहा है, लेकिन हिंदुस्तान को ना कोई पूछ रहा है, ना हिंदुस्तान का कोई महत्व रह गया है। याद आता है वो वक्त, इंदिरा गांधी का वक्त, जवाहरलाल नेहरू का वक्त, जब इंटरनेशनल मामलों पे हमारी आवाज हमेशा बुलंद होती थी, हक के पक्ष में होती थी और सारी दुनिया उसको सुनती थी। खैर, सारी दुनिया की बात चली है तो अब बात करनी होगी ICJ कोर्ट की। ICJ कोर्ट में मैं आपको बता चुका हूं कि केस तो साउथ अफ्रीका ने किया है, लेकिन साउथ अफ्रीका को सपोर्ट बहुत सारी कंट्रीज कर रही हैं। जो इसमें सबसे पहला नाम है वो ओआईसी का है। आप जानते हैं कि जो तेल बनाने वाली, जहां पे तेल है, वो सारे जो देश हैं और सारे के सारे इस्लामिक देश हैं, लगभग सत्तावन, सत्तावन देश हैं उसमें, वो सारे के सारे देश भले अमेरिका के करीब हो, उसमें कतर भी है, उसमें सऊदी अरबिया भी है, उसमें बाकी सारे देश हैं, यूं भले वो अमेरिका के बहुत करीब हों, लेकिन इस मामले में वो साउथ अफ्रीका के साथ खड़े हैं। ये एक वेलकम स्टेप है। इसके अलावा मलेशिया जो है, मलेशिया आप जानते हैं पहले भी मलेशिया ने अपना जो पोर्ट है उस पर इज़राइल के जहाजों के आने पर पाबंदी लगा दी थी, वो भी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में फलस्तीन के साथ खड़ा है। टर्की खड़ा है, जॉर्डन खड़ा है, एक बड़ा नाम जो उसके अंदर है जो गैर मुस्लिम कंट्री है, बोलीविया खड़ा है उनके साथ लगातार, मालदीव, पाकिस्तान और नामीबिया भी उनके साथ खड़े हैं। इसके अलावा जो बेल्जियम की डेप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं पेट्रा डे सटन, उन्होंने बहुत साफ साफ कहा है, और डेप्टी प्राइम मिनिस्टर है, सरकार के अंदर है, उन्होंने कहा है कि मैं अपनी सरकार से गुजारिश करूंगी, उसके ऊपर दबाव बनाऊंगी कि वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में साउथ अफ्रीका और फलस्तीन के साथ खड़ी हो। आयरलैंड का किस्सा यह है कि आयरलैंड का पूरा का पूरा विपक्ष एक साथ मांग कर रहा है कि आयरलैंड की जो सरकार है वो ICJ में जाकर खड़ी हो साउथ अफ्रीका के साथ। हिंदुस्तान में सिर्फ एक नेता मैं कहूंगा प्रियंका गांधी, जो लगातार फलस्तीन के फेवर में बोल रही हैं। मैंने जिन पत्रकार की बताया था कि जिन पत्रकार के बेटे की हत्या हुई थी, उस पर भी उन्होंने बाकायदा ट्विटर पर लंबा पोस्ट किया था। उसके अलावा पक्ष तो पूरी तरह से गायब है। भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है, कोई नहीं जानता कि ICJ पर उसका क्या पक्ष है। हमने अपनी ये हालत बना ली है कि हमारा पक्ष कोई पूछ भी नहीं रहा है। लेकिन दुनिया भर में बहुत सारे देशों में, नॉर्थ कोरिया, मैंने बताया कि नॉर्थ कोरिया लगातार साथ में है फलस्तीन के, चाइना और रशिया भी सपोर्ट कर रहे हैं। इन कंट्रीज के बारे में एक लिस्ट मैंने आपको बताई जो ICJ के अंदर सपोर्ट कर रहे हैं साउथ अफ्रीका और पैलेस्टाइन को। दुनिया भर के 800 से ज्यादा एनजीओज और इस तरह के संगठन हैं जो लगातार ICJ वाले केस में मदद भी कर रहे हैं और साउथ अफ्रीका के साथ खड़े हैं। और जब से यह केस आया है, आप देखिए कि लगातार अमेरिका के अंदर सीज फायर की मांग आ रही है, जुलूस निकल रहा है। यूएन में एक बड़ी घटना यह हुई है कि जो यहूदी रब्बी हैं, जो जायनिस्ट नहीं हैं, उनके एक संगठन ने यूएन के अंदर प्रदर्शन किया है सीज फायर के लिए। मैं आपको बता चुका हूं कि बुश जब गए थे अपने प्रचार के लिए तो वहां पर भी उनकी मुखालिफत की गई, कहा गया सीज फायर नाउ, अब सीज फायर कराया जाए। यानी पूरी दुनिया आप कह सकते हैं कि दो हिस्सों में बंट गई है और लगातार लोग फलस्तीन के पक्ष में आ रहे हैं। सबकी निगाहें अब 11 और 12 जनवरी पे हैं कि अगर 11 और 12 जनवरी की सुनवाई के बाद ICJ, हालांकि इजराइल अमेरिका की सहायता से लगातार ICJ पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अगर ICJ से फलस्तीनियों के हक में फैसला आ गया तो ये इंसाफ पसंद लोगों की एक बड़ी जीत होगी। तो लगातार अपडेट्स आ रही हैं। मैं पहले तीन दिन चार दिन में एक बार इजराइल और फलस्तीन पे वीडियो बनाया करता था, लेकिन लगातार जिस तरह की अपडेट्स आ रही हैं, मुझे लगता है मेरा फर्ज है कि मैं आप लोगों तक पहुंचाऊं और आपका फर्ज है कि आप मेरी आवाज को दूर तक ले जाएं, आप मेरी ताकत बने। मैं बार-बार कहता हूं, आज फिर कह रहा हूं कि आपकी जरा सी मदद मुझे वो ताकत देगी कि मैं कैमरे और सत्ता की आंख में आंख डालकर सच कह सकूंगा। करना कुछ नहीं है, आप हमारा पिन कमेंट खोल लीजिए, दो लिंक हैं उसमें, या तो आप हमारी सीधी मदद कर सकते हैं या फिर सिर्फ 89 रुपीस में तीन रुपए की एक चाय मिलती है, तो एक चाय की कीमत में आप हमारे मेंबर बन सकते हैं 89 रुपीस पर मंथ के। आप सुपर थैंक्स दे सकते हैं। आपकी ये ताकत बहुत जरूरी है ताकि हम लगातार बात कर सकें। आज के लिए बस इतना ही। जैसे जैसे अपडेट्स आएंगे मैं लगातार अपने चैनल पर इन अपडेट्स को करता रहूंगा। जुड़े रहिए हमसे, सुनते रहिए टीसीएच पर मुझे।